Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं Axis Bank की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पे कोई आपको एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करनी है, कोई एग्जाम आपका यहां पे नहीं होने वाला है, सीधा आपके यहाँ पे Axis Bank में हायरिंग हो रही है। तो कैसे आपको इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है, कौन कौन सी वैकेंसीज यहाँ पे आउट हुई हैं, पोस्ट वाइज क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, सारी चीज़ों को यहाँ पे डिटेल में आपको समझाने वाली हूँ। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना, because video का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। देखिए, अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इसी तरीके से चाहते हैं, चाहे किसी भी बैंक की वैकेंसीज आए, एसएससी की, रेलवे की या किसी अदर डिपार्टमेंट की, उसकी इंफॉर्मेशन आप सबसे पहले आपको मिल जाए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि इसके बाद जो चैनल पर वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा देखिए बहुत सारे डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.glory.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, विजिट करके इंफॉर्मेशन लेकर आप अप्लाई कर सकते हैं। हमारी ऑफिशियल साइट को आप गूगल पे टाइप कर लेना, जैसे मैंने टाइप किया पहले नंबर पे साइट मिल जाती है। जितनी भी रिसेंटली वैकेंसीज आई हैं आप उसको यहाँ पे वेबसाइट को एक्सप्लोर करके चेक करके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, डायरेक्टली बात करेंगे Axis Bank की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, कैसे आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना है, वैकेंसीज कौन कौन सी है, क्या पोस्ट वाइज यहाँ पे एलिजिबिलिटी मांगी गई है, सैलरी आपकी क्या रहने वाली है, एज लिमिट क्या है, हर चीज़ को डिटेल में समझाने वाली हूँ। वीडियो का हर पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना। चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और हाँ, एक प्यारा सा लाइक जरूर करना, आपका एक लाइक मोटिवेट करते हैं आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। बताना चाहती हूँ HDFC Bank की लेटेस्ट वैकेंसीज भी आ गई हैं, वहां पर भी आपके कोई एग्जाम नहीं है, सीधा सिलेक्शन होने वाली है। वो वीडियो इसी चैनल पर आ रही है। जैसे टेक्निकल Government Job पे डेली आपको दो वीडियोस मिल रही हैं, इधर आपको डेली तीन से चार वीडियोस मिल जाती है। जाकर सब्सक्राइब करना, बहुत ज़्यादा मेहनत से मैंने आपके लिए चैनल बनाया है ताकि कोई भी अपॉर्चुनिटी आपके हाथ से मिस ना हो जाए। फिलहाल हम बात करें Axis Bank की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है। नोटिफिकेशन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं Axis Bank की तरफ से है। यहाँ पे ऑल इंडिया जॉब लोकेशन है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल नया नोटिफिकेशन आया है, आज से ही अप्लाई करना यहाँ पे शुरू हो चुका है। अप्लाई का मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ समझाने वाली हूँ और आपने भी ध्यान से समझना है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको अप्लाई करना है। अगर पहली बार में अप्लाई आप चाहते हैं हो जाए, आपको कॉल भी साथ साथ आ जाए, तो ध्यान से समझ लेना, वीडियो ध्यान से देखना, ठीक है। कोई भी डाउट आपको नहीं रहेगा। और सिलेक्शन का भी ध्यान से समझना, बहुत इजीली आपके यहाँ पे सिलेक्शन होने वाली है। एग्जाम तो कोई है ही नहीं, ना कोई एप्लीकेशन फ़ी है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से फ्री में आपको अप्लाई करना होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए सैलरी ट्वेंटी थाउजेंड से सेवेंटी थाउजेंड तक यहाँ पे आपकी रहने वाली है। यहाँ पे नेक्स्ट अगर बात करें वैकेंसीज कौन कौन सी है और एज लिमिट, एज देखिए आपकी अगर मिनिमम की बात करें एटीन मैक्सिमम की अगर हम यहाँ पे बात करें एज लिमिट की, बट आपकी अप टू 48 भी है तब भी आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हो, मेल एंड फीमेल दोनों ही, ठीक है। यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में अगर हम बात करें, सबसे पहले यहाँ पे पोस्ट है देखिए आरएम मतलब रिलेशनशिप मैनेजर की, उसके बाद बैंकिंग रिलेशनशिप ऑफिस, ठीक है, ऐसे डेस्क मैनेजर की वैकेंसीज है, नेटवर्क कवरेज की है, एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज है। एग्जीक्यूटिव के लिए तो मेरे पास कब से कमेंट्स आ रहे हैं मैम वैकेंसीज कब आएंगी, तो फाइनली आपके लिए आ गई हैं। freshers अप्लाई कर सकते हैं सारी वैकेंसीज में। कमर्शियल बैंकिंग स्पेशलिस्ट की है, credit department. So next post की अगर हम यहाँ पे बात करें बिजनेस एनालिस्ट की है, circle head, banking relationship manager की है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसीज है जो Axis Bank की तरफ से रिलीज हुई है। यहाँ पे सीधा मैं आपको साइट पे लेके चलती हूँ, वहाँ पे चल के डिस्कस करते हैं पोस्ट वाइज क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है, कौन कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं और कैसे आपको अप्लाई करना है, सिलेक्शन कैसे होने वाली है। ये दोनों स्टेप आपके लिए इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक वीडियो पे बने रहिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे रिक्वायर्ड लिंक में आप देखिए मैंने पहला लिंक आपको मिल जाता है अप्लाई का, सेकंड आपको मिल जाता है नोटिफिकेशन का, ठीक है। ये लास्ट वाले जो लिंक है यहाँ पे लेटेस्ट जितनी भी रिसेंटली वैकेंसीज आई हुई हैं वो आप यहाँ से चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। बट फिलहाल हम फर्स्ट या सेकंड जिस पे भी आप क्लिक करेंगे सेम इंटरफेस ओपन होगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है अप्लाई पे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाएगा Axis Bank का। यहाँ पे देखिए एक चीज आपके लिए और है, यहाँ पे अगर आपके माइंड में कोई भी जॉब है, कोई रोल है या ठीक है कोई जॉब रोल आपके माइंड में है कि इससे रिलेटेड हमें जॉब चाहिए, तो आप यहाँ से सर्च भी कर सकते हैं, लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं, फ्रेशर यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। फिलहाल जो वैकेंसीज आई है हम उसकी बात यहाँ पे कर रहे हैं। जहाँ पे वैकेंसीज देखिए freshers के लिए भी है, एक्सपीरियंस्ड के लिए भी है, दोनों की वैकेंसीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। जो वैकेंसीज मैंने आपको यहाँ पे बताई है वो freshers की बताई है, तो आप यहाँ पे अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप फ्रेशर है तो आप फ्रेशर वाली वैकेंसीज को यहाँ पे देख के अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे और भी वैकेंसी है, जैसे सेंटर हेड के लिए आउट हुई है, रिलेशनशिप मैनेजर की अलग अलग डिसिप्लिन में वैकेंसीज है, अलग अलग यहाँ पे डिपार्टमेंट में वैकेंसीज है, फाइनेंस के लिए है, अकाउंट प्रोडक्ट सेल्स टीम के लिए वैकेंसीज है, ऑल इंडिया की वैकेंसीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, ठीक है। अब जिसके लिए भी एलिजिबल है आपने बस उस पर क्लिक कर लेना। सपोज that आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं जो कि आरएम की है, मेल फीमेल दोनों के लिए ये वैकेंसीज हैं। यहाँ पे देखिए ये जो वैकेंसीज है यहाँ पर आप में से हर कोई अप्लाई कर सकता है। जहाँ पे जितनी भी पोस्ट आप देखेंगे हर एक पोस्ट के साथ इन्होंने लोकेशन भी लिखा हुआ है, आप उस पर क्लिक करेंगे उसके बारे में सारी डिटेल्स आप यहाँ पे रीड भी कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप सारी चीज़ों को रीड कर लेना, जैसे आपका यहाँ पे क्या काम जो है वो रहने वाला है, तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है, आपको सारी ट्रेनिंग यहाँ पे दी जाने वाली है, तो ये बेस्ट अपॉर्चुनिटी आपके लिए। यहाँ पे इन्होंने लिखा भी हुआ है इस जॉब प्रोफाइल के लिए जो मैंने ओपन किया आरएम की, आपको जो है, ठीक है, एक्वायर करना है न्यू बैंक एसएमई कस्टमर्स, ठीक है, by providing corporate banking solution, ठीक है। तो आपको क्या है कि उनको कॉर्पोरेट सोल्यूशन प्रोवाइड करना है, तो ये आपका काम यहाँ पे रहेगा। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे इन्होंने लिखी हुई है, सारी चीज़ें आपको समझाई जाने वाली हैं, क्योंकि अब देखिए रिलेशनशिप मैनेजर मैंने आपको बताया सेल्स का अलग काम होता है, फाइनेंस का अलग है, कस्टमर डिपार्टमेंट की जो वैकेंसीज है कस्टमर सर्विसेज की उनका अलग से काम है, हर हर एक जॉब रोल का अपना यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो वो सारी ट्रेनिंग आपको Axis Bank यहाँ पे प्रोवाइड भी करेगा, ड्यूरिंग ट्रेनिंग भी आपको सैलरी मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रेनिंग प्लस जॉब आपको मिल रही है, अप्लाई आपको जरूर से करना है। नेक्स्ट यहाँ स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे डिटेल्स मेंशन की है, हर पोस्ट के साथ साथ इन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पे क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, क्या क्या एलिजिबिलिटी मांगी गई है। तो यहाँ पे देखिए आपको अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे सीधा इनकी ऑफिशियल फेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब ध्यान से समझना फॉर्म कैसे भरना है, क्योंकि आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे सेम तरीका है अप्लाई करने का। आपको पर्सनल डिटेल्स देखने को मिल रही है, ठीक है। फर्स्ट नेम आपको लिखना है, जहां जहां देखिए ये स्टार लिखा है ना वो चीजें आपको लिखनी है, ठीक है। यहाँ पे तो अगर यहाँ पे स्टार मेंशन है तो आपको फर्स्ट नेम तो लिखना ही है, मिडल नेम लास्ट नेम ये ऑप्शनल है क्योंकि यहाँ स्टार मेंशन नहीं है, ठीक है। ईमेल आईडी आपको यहाँ पे लिखना है, कॉन्टैक्ट नंबर, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा Axis Bank में आपकी हायरिंग हो रही है, पर फिर भी मैं आपको हमेशा सजेस्ट करती हूँ कि आप किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, ईमेल आईडी कॉन्टैक्ट नंबर अपना आप फ्रेश लिखिए, ठीक है। पिन कोड आपको लिखना है अपनी लोकेशन का। उसके बाद यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे, ठीक है। आप क्या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं, अगर आप हैं तो आप नो कीजिए, अदरवाइज आप येस कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना जेंडर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जो जो डिटेल्स रिक्वायर्ड है वही आपको मैं बता रही हूँ। यहाँ पे प्रोफेशनल डिटेल्स का आपको ध्यान रखना है। प्रोफेशनल डिटेल्स में देखिए क्या आ जाता है, अपना रिज्यूमे अपलोड करना है। अब सारी चीज़ें आपकी डिपेंड करती है आपके रिज्यूमे के बेसिस पे, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करें जहाँ पे कोई फ़ी भी नहीं है, कोई एग्जाम भी नहीं है, तो आपका फोकस सबसे पहले क्या होना चाहिए, अपने रिज्यूमे पे, तभी आपका जॉब पे फोकस होगा। तो आपको अपना जो रिज्यूमे बनाना है ना बिल्कुल अट्रैक्टिव सा प्रोफेशनल सा बनाना है। रिज्यूमे से रिलेटेड आपको कुछ भी हेल्प चाहिए होगी आपने मुझे कमेंट करना है। अब जिसमें मैक्सिमम फाइल साइज जो है ना वो थ्री एम बी है, ठीक है। वो किसी भी फॉर्मेट में आपके पास है आप अपलोड कीजिए, ठीक है। यहाँ पे सारे फॉर्मेट उन्होंने मेंशन किया है, डॉक, डॉक्स, पीडीएफ जो भी। उसके बाद आपको यहाँ टिक करना है, यहाँ आपको सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना। सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक किया, आपको यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। लेकिन कई बार ना एरर आ जाता है, जैसे कि मैं बताती हूँ आपको, जैसे फर्स्ट नेम आपने लिखा, मिडल और लास्ट नेम में यहाँ स्टार नहीं लिखा है तो आप नहीं लिखेंगे। बट अगर फॉर्म फिल नहीं हुआ, अगर सबमिट एप्लीकेशन पे एरर आया ना कि यहाँ पे आप कुछ लिखिए, तो आप अपना मिडल या लास्ट नेम लिख लेना। अगर आपका सिंगल नेम है, जैसे मेरा नाम मीत है, तो अगर सिंगल नेम है तो यहाँ पे भी मीत लिख देना, यहाँ पे भी लिख देना, ठीक है। आपका सक्सेसफुल यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा, कोई भी आपको प्रॉब्लम भी यहाँ पे नहीं आने वाली, ठीक है।
बाकी देखिए Axis Bank के लिए अगर बात करें हमारे सिलेक्शन प्रोसीजर की, तो यहाँ पे आप किसी भी पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे, मेल फीमेल दोनों ही, और यहाँ पे आप मोर देन टू पोस्ट भी अप्लाई कर सकते हैं, आपके रिज्यूमे शॉर्ट लिस्टिंग के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। उसके बाद आपको इन्वाइट किया जाएगा आपके near by bank Axis Bank, ठीक है, तो यहाँ पे आपकी सिलेक्शन होने वाली है इंटरव्यू बेस्ड, उसी के बेसिस पे आपकी ज्वाइनिंग है, वहीं आपको फाइनल चीज़ें बताई जाएंगी, क्या कंपनी के नॉर्म्स हैं, इसके अलावा क्या सैलरी इन हैंड आपको मिलने वाली है, क्या क्या बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं एज एन एम्प्लॉय, ठीक है, वो सारी चीज़ें आपको क्लियर की जाएंगी। बाकी देखिए Axis Bank के लिए मैंने जैसे आपको बताया वैसे आपको अप्लाई करना है। आप Axis Bank के लिए हो चाहे किसी अदर के लिए भी, आपको अपना रिज्यूमे प्रोफेशनल सा बनाना है कि सामने वाला आपका रिज्यूमे देखे, मजबूर हो जाए आपको कॉल करने के लिए, आपको इनवाइट करने के लिए, इंटरव्यू के लिए। तो आपका फोकस पहले रिज्यूमे पे होना चाहिए, then अपना जॉब पे, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने आपके लिए नया चैनल बना दिया, मीत शर्मा चैनल। मैंने आपको बताया HDFC Bank की भी लेटेस्ट वैकेंसीज आ गई हैं, कोई फ़ी नहीं है, कोई एग्जाम नहीं है, वो वीडियो भी इसी चैनल पर आ रही है। इसके अलावा जो रेलवे की वैकेंसीज आई है वो भी वीडियो इस चैनल पर आ रही है। Technical government job all over India पे अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं, इसी तरीके से चाहते हैं हर एक जॉब अपॉर्चुनिटी, चाहे वो बैंक की हो, एसएससी, रेलवे या किसी अदर की, उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। अगले वीडियो में मिलेंगे नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.